नमस्कार आप सभी को, स्वागत है आप सभी का My Career चैनल पे। तो आज सबसे पहले हम, हमने जो इससे पहले वाली वीडियो में जो समझा था, पढ़ा था, उसके मैंने कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे लिखे हैं। आशा है आप सबने स्क्रीनशॉट ले लिया था, इसीलिए मैं थोड़ा लेट आई थी, और अगर नहीं लिया है तो एक बार फिर से आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे इसका। तो ये जो हमने कल जिसके बारे में समझा था उस वो मैंने यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस लिखे हैं। पहला क्वेश्चन है, भाषा शब्द की व्युत्पत्ति कहाँ से हुई है? दूसरा क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि किस भाषा की लिपि है? तीसरा क्वेश्चन है, हिंदी भाषा की जननी किसे माना जाता है? चौथा क्वेश्चन है, हिंदी भाषा का विकास, यानी कि हिंदी भाषा का विकास कहाँ से शुरू हुआ है? तो आपको बताना है, मैंने जो क्रम वाइज आपको समझाया था उसी, उसी तरीके से आपको बताना है कि कहाँ से विकास कहाँ से शुरू हुआ है और जननी कौन है। दोनों क्वेश्चन को आपको समझना है। फिर पांचवा क्वेश्चन है, बांगरू कौन सी उपभाषा की बोली है? छठा क्वेश्चन हमारे पास है, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में संघ की राजभाषा हिंदी का उल्लेख है? ये हमारे पास छह क्वेश्चन है। आपको इन छह क्वेश्चंस का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है, और जो भी आपको इससे अगर आपको समझ में नहीं आया है कि इसमें क्या आंसर होंगे तो आप इससे पहले वाला वीडियो देख सकते हैं। अब हम थोड़े सा पहले जो हमने कल पढ़ा था उसको एक बार दोहराएँगे, उसके बाद हम आगे आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हमने पढ़ा था हिंदी भाषा, हिंदी भाषा और भाषा, हिंदी भाषा में भी हमने सबसे पहला टॉपिक, सबसे पहला जो शब्द था वो क्या लिया था? भाषा को लिया था। तो ये जो भाषा है, ये भाषा जो शब्द है ये कहाँ से लिया गया है? संस्कृत की भाष धातु से, भाष धातु से लिया गया है, जिसका क्या मतलब होता है? वाणी, वाणी को प्रकट करना, यानी कि अपने शब्दों को, वाणी को प्रकट करना। मैंने आपको बताया था, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी आज बताऊँगी। वाणी को प्रकट करना, यहीं से हमारा भाषण भी बना है। अच्छा, अगर हम बहुत ही सामान्य भाषा में बोलें कि भाषा का क्या मतलब होता है, तो भाषा एक ऐसा, ऐसा, ऐसी चीज़ है जो हमारे विचारों को, भावों को और भावनाओं को दूसरे तक पहुंचाती है। हमारे विचारों को, विचार अभिव्यक्ति को जो दूसरे तक पहुंचाती है, उसके बीच का जो माध्यम बनता है वही हमारी भाषा है। एक हम और तरीके से भी इसको समझ सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति का व्यक्तित्व जो बता, उजागर करती है वो भी भाषा होती है। अच्छा, अ, मैं आपको थो-, एक छोटा सा उदाहरण दूँगी कि अगर आपके सामने कोई एक व्यक्ति खड़ा कर दिया जाए और उसको बोल दिया जाए कि, आपको बोल दिया जाए कि पंद्रह मिनट ये व्यक्ति आपके सामने खड़ा रहेगा और आपको पंद्रह मिनट में इस व्यक्ति के चरित्र के बारे में या इसका मूल्यांकन करना है तो आप कैसे करोगे? आप पंद्रह मिनट उस व्यक्ति के साथ बात करोगे, उस व्यक्ति को समझोगे और वो किस विषय में बातें कर रहे हैं उनके बारे में जानोगे। तो वो जो बातें कर रहे हैं, विचार अपने अभिव्यक्त कर रहे हैं, वही भाषा है और उसी भाषा से ही आप क्या कर रहे हैं, उनका मूल्यांकन कर रहे हैं। तो सीधा सीधा क्या मतलब हो गया कि व्यक्ति के व्यक्तित्व को भी भाषा उजागर करती है। तो भाषा क्या है, हमारा एक संवाद का एक साधन है जिससे हम दूसरे तक अपने विचार पहुंचा सकते हैं। इसके बाद हम आएंगे, अच्छा किसी भी भाषा, इसके बाद हमारा था लिपि। लिपि क्या होती है? तो लिपि जो होती है वो क्या होती है, हम अगर लिपि की बात करें तो किसी भी भाषा को कि जो हमारी ध्वनि होती है, ध्वनि को जब हम किसी ध्वनि को जब हम किसी आकृति में उकेरते हैं, उसे बनाते हैं, तो उसको हम लिपि कहते हैं। जैसे हमारा हम हमारी जो हिंदी भाषा की जो लिपि है वो क्या है, देवनागरी लिपि है। और देवनागरी लिपि को कैसे लिखते हैं, जैसे हमने क लिखा, तो ये क लिखने का जो तरीका है इसको हम क्या बोलते हैं, देवनागरी लिपि बोलते हैं। तो किसी भी ध्वनि को जब हम किसी आकृति में उकेरते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, लिपि बोलते हैं। और हिंदी भाषा की जो लिपि है वो क्या है, देवनागरी लिपि है। इसके बाद अच्छा फिर एक आता है कि भाषा के कितने अंग होते हैं। तो भाषा के जो अंग होते हैं वो तीन होते हैं। कौन कौन से होते हैं, एक तो हो जाता है आपका ध्वनि, और दूसरा हो जाता है शब्द, और तीसरा हो जाता है वाक्य। ध्वनि ध्वनि किसी भी भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये बहुत बार पूछा जाता है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, तो वो है ध्वनि। मैं एक बार फिर से दोहरा देती हूँ, भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि होती है। फिर उसके बाद शब्द, शब्द यानी कि मैंने क्या बोल दिया, कब, क ब, तो ये शब्द हो गया एक, ये हमारा एक शब्द हो गया। फिर हमारा बनता है वाक्य, जैसे वाणी को प्रकट करना, ये हमारा क्या हो गया, वाक्य हो गया, अर्थपूर्ण वाक्य। तो कितने शब्द, कितना, क्या, कितने भेद होते हैं भाषा के, तीन भेद होते हैं। इन तीनों को मिलाकर हमारी क्या बनती है, भाषा बनती है। अब इसके बाद हमारा था, इसके बाद हम आ रहे थे, हमारा जो दूसरा शब्द यहाँ पे हमने, हमारा जो व्हाइट बोर्ड में लिखा हुआ दिख रहा है वो है हिंदी। तो हिंदी की सबसे पहले तो हमने ये देखा था कि हिंदी जो भाषा है उसकी उपभाषाएँ, अब कोई भी जब भाषा, जो भी भाषा होती है वो राजभाषा होती है और राष्ट्रभाषा होती है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि जो हिंदी है वो राजभाषा है, वो हमारे देश की क्या है? राजभाषा है। अब ये जो राजभाषा है इसकी भी, हिंदी की भी उपभाषाएँ हैं। कितनी उपभाषाएँ हैं? तो उपभाषाएँ कितनी पढ़ाई थी मैंने आपको? पाँच। कितनी उपभाषाएँ हैं? पाँच उपभाषाएँ हैं। अच्छा, अब इसको याद कैसे करेंगे पाँच उपभाषाएँ? तो या तो आप इसे रट लीजिए या समझ के याद कीजिए, लेकिन याद होना चाहिए। जैसे भी, जिस भी, जो भी तरीका आप अपनाते हो। पाँच उपभाषाएँ कौन-कौन सी हो जाएगी? आपको क्या करना है, पहले प प वाला, हम प प वर्ण वाला पहले लेंगे, यानी कि पूर्वी हिंदी, और फिर हमारा आ जाएगा पश्चिमी हिंदी, फिर प से फिर एक और क्या आ जाएगा, पहाड़ी हिंदी, फिर प के बाद अगर हम शब्दकोश के हिसाब से लें तो क्या आ जाएगा, प फ ब, ब में क्या आ जाएगा हमारी बिहारी हिंदी, बिहारी हिंदी। और फिर इसके बाद शब्दकोश के हिसाब से कौन सा वर्ण आता है हमारे पास, र, य र, तो ये हो जाएगा हमारा राजस्थानी हिंदी। ये एक याद कराने का तरीका मैं आपको बता रही हूँ, बाकी जैसे आपको ठीक लगेगा आप वैसे याद कर सकते हैं। राजस्थानी हिंदी। अब इसमें कौन कौन, अब ये जो उपभाषाएँ हैं इसकी भी क्या है, बोलियाँ हैं। इनके अंदर कौन कौन सी बोलियाँ आती है, तो मैं फटाफट आपको रिवाइज करती हूँ। पूर्वी हिंदी में कौन कौन सी है? पूर्वी हिंदी में हमारी सबसे पहली हो जाएगी बघेली, अवधी और छत्तीसगढ़ी। और पश्चिमी हिंदी में क्या हो जाएगी हमारी? बुंदेली, कन्नौजी, बांगरू, ब्रजभाषा, खड़ी बोली। ये सारा किसमें आ जाएगा हमारा? पश्चिमी हिंदी में। पहाड़ी हिंदी में हमारे पास आएगा गढ़वाली, कुमाऊनी और एक आता है कुल्लुई। कुल्लुई जो बोली है वो बोली जाती है हिमाचल के कुल्लू मनाली एरिया में, कुल्लुई। इसके बाद हमारे पास है बिहारी हिंदी। बिहारी हिंदी में मैंने आपको बताया था मागधी, भोजपुरी और सॉरी भोजपुरी और मगही। सॉरी मागधी नहीं आएगा, मैथिली आएगा।
मैथिली। इसके बाद हमारे पास आता है राजस्थानी हिंदी। राजस्थानी हिंदी में क्या क्या होगा? मारवाड़ी, मेवाती, जयपुरी और एक आ जाएगा मालवी। ये सारी क्या है हमारी उपभाषाओं की बोलियाँ हैं। तो ये था हमारा, हमने जो कल पढ़ा, कल हमने जो पढ़ा था, इससे पहले वाली वीडियो में हमने जो पढ़ा था, ये सारा हमने वो दोहराया है। आज का हमारा जो चर्चा का विषय है वो रहेगा हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति। हिंदी शब्द की, हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति। व्युत्पत्ति। ये जो हिंदी शब्द है, हम थोड़ा सा पीछे जाएँगे। ये हिंदी शब्द जो है, आपने, हम थोड़ा सा उत्तर पश्चिम वाले एरिया में जाएँगे, जहाँ पे हमारा क्या है, मानसरोवर से एक नदी निकलती है जिसका नाम है सिंधु नदी, जो कहाँ बहती है? भारत के उत्तर पश्चिम में बहती है और पाकिस्तान के बीचों बीच होते हुए कहाँ जाती है? ये अरब सागर में जाती है। तो ये जो सिंधु नदी थी, सिंधु नदी का हिंद, हिंदी से बहुत बड़ा संबंध है। कैसे है? क्योंकि जब भी कोई भी, जब प्राचीन समय में जो भी व्यापारी या आक्रांता जो भी थे, जब वो सिंधु, जब वो इस भारत में आते थे, ये भारतवर्ष की बात हो रही है, भारत की बात नहीं हो रही है, जब ये भारत में आते थे तो क्या होता था, इनको सबसे पहले इन, ये कहाँ पहुँचते थे? सिंधु में। ये सिंह द्वार से होते हुए जब आते थे तो कहाँ पहुँचते थे? ये सिंधु नदी के आसपास कहीं पहुँचते थे। तो ये जैसे ही सिंधु नदी के आसपास पहुँचते थे तो ये क्या बोलते थे? सिंध का देश या सिंध का प्रदेश। कहाँ पहुँचे हैं? अगर उनसे कोई पूछता था कि आप कहाँ हो इस समय, तो ये क्या बोलते थे? सिंधु के प्रदेश में है, या, या, या फिर क्या बोलते थे? सिंधु के देश में है। तो ये जो सिंधु का जो प्रदेश था, ये पूरा क्या था उस समय, किसको माना जाता था? जो हमारा भारत भी है और ये वर्तमान का जो पाकिस्तान है वो एरिया भी इसी में ही आता था। तो सिंधु नदी के जो आसपास का जो एरिया था उसको ये क्या बोलते थे? सिंधु प्रदेश बोलते थे। अब क्योंकि ईरानियों के साथ भारत के पहले से ही, प्राचीन समय से ही संबंध रहे हैं, चाहे वो व्यापार, व्यापार के माध्यम से हो, चाहे वो किसी और चीज़ के माध्यम से हो, यात्रा के माध्यम से हो, लेकिन संबंध कैसे ना कैसे रहे हैं। तो ईरानी शब्द का इसमें बहुत बड़ा एक आप ये समझ, भूमिका समझ लीजिए कि क्या होता है कि जो ईरानी भाषा है उसमें क्या हो जाता है, सौ को ये लोग क्या पढ़ते हैं, हौ, और धौ का क्या बन जाता है, दो। आप समझ रहे होंगे, सिंधु था पहले और सिंधु से क्या हो गया, सौ का हो, हो गया हौ और धौ का हो गया दो। तो ये सीधा सीधा क्या बन रहा था, हौ और दो का उच्चारण कैसे, सौ धौ का उच्चारण कैसे होने लग गया, हौ और दो में, धौ में नहीं बल्कि दो में होने लग गया। अब क्या हुआ, जो ये अब इसके बाद क्या हुआ कि ये सिंधु से क्या हो गया फिर, मतलब आप यहाँ पे सीधा समझ लीजिए कि सिंधु की ये, सिंधु का जो यात्रा चली वो कैसे हुई, सिंधु से बना हिंदू, क्योंकि सौ का हौ हो गया तो क्या बन गया ये हिंदू, और धौ का दो हो गया तो ये हिंदू बन गया। और हिंदू से क्या बन गया, अब हमारे पास हिंदू से क्या बन गया फिर हिंदी बन गया। ये हिंदी कैसे बना ये भी हमें समझना है। तो जो हिंदी बना इसमें क्या था कि ये हिंदी जो शब्द है ये हिंदी भाषा का नहीं है, सबसे पहले तो हमें ये समझ लेना है। ये हिंदी जो शब्द है ये फारसी भाषा का है। कैसे फारसी भाषा का बना, अब यहाँ तक तो हिंदू तक तो आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे हिंदू बना, हिंदी कैसे बना। तो क्योंकि इस फारसी भी भारत में आते रहे, फारस के जो या, यात्री थे, जो व्यापारी थे वो भी आते रहे, तो इनो, इनका जो क्या हुआ, फारसी भाषा का जो संबंध कारक है, संबंध कारक का ई प्रत्यय, ये इसको आप अच्छे से समझेंगे, ई प्रत्यय जो है वो कहाँ लग गया, अभी तक तो हिंद था, सिंधु से हिंदू बना, हिंदू से हिंद बना, और फिर हिंद से क्या हुआ ये, हिंद से क्या हुआ ये, ई प्रत्यय जुड़ने पर ये क्या बन गया, हिंदी बन गया। तो समझ गए आप कि हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति कैसे हुई, तो ये ऐसे हुई। अब मैं इसको आपको थोड़ा सा चार्ट बना के दिखा देती हूँ। ये है हमारा सिंधु, क्योंकि नदी के हिसाब से ये पड़ा था तो सिंधु प्रदेश इसको बोलते थे। फिर इसके बाद हमारा आ जाएगा, सिंधु से क्या हुआ, हिंदू। समझ में आ रहा होगा आपको कि सिंधु से हिंदू कैसे पड़ा। फिर इसके बाद क्या पड़ा, सिंधु से हिंदू के बाद क्या पड़ा, हिंद। और हिंद में ई प्रत्यय जुड़ने से क्या बन गया ये, हिंदी। तो ऐसे हुई हमारे हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति। अब ये सिंधु से हिंदू किसने बनाया, सिंधु से हिंदू तो बनाया ईरानी ने, ईरानी जो व्यापारी थे उन्होंने। और हिंद, यहां से हिंदी किसने बनाया, हिंदू से हिंदी किसने बनाया, तो ये बनाया फारसी ने।
अब आपको समझ में आ गया हो गया कि हिंदू शब्द की व्युत्पत्ति कैसे हुई। इसके बाद हमें समझना है कि जो ये हिंदी शब्द है, क्या ये भाषा के लिए प्रयोग हो रहा था या फिर हिंद प्रदेश में जो लोग रह रहे थे, जो मानव जाति रह रही थी, उनके लिए भी प्रयोग हो रहा था? तो बिल्कुल, ये पहले भाषा के लिए ना प्रयोग होकर किसके लिए प्रयोग हो रहा था? पहले मानव जाति के, हिंद प्रदेश में जो मानव जाति रह रही थी, उनके लिए प्रयोग हो रहा था। कैसे? जब हम, जब आज़ादी से पहले जब अंग्रेज़ यहाँ रह रहे थे तो यहाँ का जो भी निवासी था, भारतवासी जो भी था, उसको क्या कहते थे? हिंदी। हिंदी यहाँ पे भाषा के लिए अभी यूज़ नहीं हो रहा था, उपयोग नहीं हो रहा था, बल्कि किस चीज़ के लिए उपयोग हो रहा था? हिंद, हिंदी मानव जाति के लिए उपयोग हो रहा था जो यहाँ पे रह रहे थे, उनके लिए, यानी कि हिंदी। अच्छा मैं आपको एक थोड़ा सा उदाहरण देती हूँ। हिंदी है हम, वतन है। यहाँ पे इस इस ये जो वाक्य बोल रहे हैं, हिंदी है हम, क्या वाक्य है ये? हिंदी है हम, वतन है। किसने कहा था ये? मोहम्मद इकबाल जी ने। ये हिंदी जो शब्द है, ये यहाँ पे किसके लिए यूज हो रहा है? ये भाषा के लिए नहीं यूज हो रहा है, बल्कि किसके लिए हो रहा है? व्यक्ति के लिए। यहाँ पे जो मानव जाति रह रही है उनके लिए यूज हो रहा है, ये उनके लिए उपयोग हो रहा है। इसके बाद एक और एक और है हिंद देश के निवासी, यानी कि इसको मैं ऊपर लिखती हूँ, हिंद देश, सॉरी, हिंद देश के निवासी। ये आप समझेंगे हिंद देश के निवासी यानी कि हिंदी। यहाँ से शायद आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। हिंद देश के निवासी कौन हो जाएँगे? हिंदी। जैसे हम आम बोलचाल की भाषा में क्या बोलते हैं कि अमेरिका का जो निवासी है उसको हम क्या बोलते हैं? अमेरिकी। चीन देश का जो निवासी होगा उनको हम क्या बोलेंगे? चीनी। वैसे ही हम हिंद हिंद के जो निवासी थे उनको भी हम क्या बोलते थे? हिंदी बोलते थे। तो हिंदी ये पहले भाषा के लिए ना उपयोग होके किसके लिए उपयोग हो रहा था? वहां के निवासियों के लिए उपयोग हो रहा है। लेकिन धीरे धीरे क्या होता है, जैसे जैसे आगे समय बढ़ता जाता है तो हिंदी जो शब्द है वो किसके लिए प्रयोग होने लग गया, क्या कहने लग गया कि हिंद में जो भाषा बोली जाती है वो क्या है? हिंदी है। और ये वो भाषा थी जो हर जगह नहीं बोली जाती है। जब यहाँ पे जॉर्ज ग्रियर्सन के आपने नाम सुना होगा, जब उन्होंने भारत का जब भ्रमण कर रहे थे वो, तो उन्होंने एक चीज़ पाई थी कि भारत में हर कोई अंग्रेजी नहीं समझ पा रहा था और ना ही हर कोई अंग्रे, अंग्रेजी बोल पा रहा था। इंग्लिश को, इंग्लिश का इतना प्रचार प्रसार उस समय भारत में नहीं था। लेकिन फिर हिंदी का भी हर जगह ऐसा नहीं था कि हिंदी भी हर कोई समझ ही रहा है, लेकिन उन्होंने एक चीज़ देखी, सब बोल रहा है, हिंदी समझ, फिर उन्होंने एक चीज़ देखी कि भारत में बहुत सारी ऐसी भाषाएँ हैं जो बोली जाती है, यानी कि बहुभाषी देश है, लेकिन हिंदी एक ऐसी भाषा है जो हर कोई समझ पा रहा है, बोल नहीं पा रहा है वो अलग बात है, लेकिन उसको समझ पा रहा है। तो उन्होंने क्या, उन, उन उनका आपने अब अगर कभी पढ़ा होगा तो उन्होंने क्या कहा था कि भारत को, भारत में अगर आपको जाना है, अगर आपको भारत में रहना है तो आपको हिंदी बोलनी आनी चाहिए, क्योंकि वहाँ के लोग, वहाँ के जो निवासी हैं वो हर कोई अगर हिंदी बोलना नहीं जानता है तो वो समझने तो समझ में उसको आती है। तो ये था हमारा हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति। अब एक तो माना जाता है कि हिंदी ऐसे हुआ, ये व्युत्पत्ति ऐसे हुई। कुछ किंवदंतियां कहती है कि हिंदी जो शब्द, हिंदू जो शब्द है वो कुछ सोच समझ के रखा हुआ है, मतलब इसके पीछे कुछ कारण है। ही का मतलब यहाँ पे कहा गया है कि हनन करने वाला, हनन करने वाला, और दू का मतलब यहाँ पे कहा गया है दुष्ट, दुष्ट यानी कि दुष्ट का हनन करने वाला को क्या कहा गया है, हिंदू। तो ये जो ये जो किंवदंतियां हैं, ये जो कहानियां जो लोगों ने बोली है, इसके बारे में थोड़े, क्योंकि हमारे पास साक्ष्य कम है, तो हम इसको ना मान के ये जो हमारा सिंधु प्रदेश वाला जो हमारे पास चर्चा का विषय है उसको हम ज़्यादा विश्वसनीय मानते हैं। तो आशा है आप सभी को समझ में आ गया होगा कि हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति कैसे हुई है और कैसे ये हिंद, हिंदू, सिंधु से हिंदू बना, हिंदू से फिर हिंद बना, हिंद से फिर हिंदी बना। तो आशा है आप सबको समझ में आ गया होगा। तो धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।